तो आज मैं एक ऐसी मूवी का रीविव करने जादा हूँ जो सटायर और पैरोडी से बढ़ी पड़ी है क्या इसका मतलब नहीं पता अरे मतलब तो मुझे भी नपता बस मैंने कूल लगने के लिए बोल दिया मलियालम इंडिस्ट्री को बस के जिएफ के लिए याद रखा जाता है पर कल मैंने एक ऐसी मूवी देखी जिसका नाम था ना थान केस कोड़ू इसका exact मतलब तो मुझे भी न पता बट आप इसको एक कौट रूम ड्रामा बोल सकते हैं एक ऐसे कहानी जिसमें राजनिज्दी के सीरियस गुद्धो को हसी व्यांग के रूप में दिखाया गया है एक ऐसे इंसान की कहानी जिसकी चोरी के आदत उसको स्टेट के नेता के सामने कोट रूम में खड़े कर देती है एक इमानदार स्क्रिप एक नटकर डारेक्शन और पोलिटिकल स्टायर के कहानी सुरू ह जाता है गरीव राजीवन के पास पैसे भी नहीं होते जिसके चलते हो अपना केस खुद लटता है केस फाइल होता है कोट में जाते हैं फिर सुरू होता है असली मजीदा ड्रामा कैसे राजीवन अपने उपर लगते चोरी के आरोप से वरी होता है कैसे राजनितिक बड़ी सपाई से दिखाया गया है कैसे उसमें अन अथराइज हसी मजाक होता है कैसे राजीवन कौट में अपने आपको ट्रीट करता है कोट में जड़ साब का बीवियर वकीलों का स्ट्रेंज बीवियर यह सब आपको एंगेज करके रखता है मुवी को एक सीडे पर मजबूर कर देती है मुवी की स्क्रिप्ट काफी हुटिंग लिखी गई है डाइनलोग डारेक्शन सब ओंपॉइंट है सिनेमेटोग्राफी तो अलगी टाइप की बोस जो आपका ध्यान आकर सित करेगी ऐसी एडिटिंग भी रेरली देखने को मिलती है सबी एक्टर्स क के लिए उसका कंक्लिकलीज्ट नहीं निकल पाता मतलब मदलब मुवी के एंडिंग तो बिल्कुल कलियर औन फिस्टिफाइड है इसे कुछ रूछ किलब्र होल्स वाज्टेव या आपको क्नवें लगते है तो मूवी देखने चीए या नहीं येस बिल्कुल अगर ब्रमास्तर दे के आप पक गई हो अगर कुछ अलग ट्राइ करना हो तो आप ये मुवी बिल्कूल देश सकते हैं तो ऐसे अंडर एटिर रिव्यू के लिए सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब कर भाई वरना तेरी क्रोम हिस्ट्री सबको दिखा डूंगा